हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश के बारे में महत्वपूर्ण बातें। ये देखिए, यहाँ पे मैं आपको चित्र भी दिखाऊंगी इसका, और उसके साथ साथ उत्तर प्रदेश की जनगणना। जनगणना 2011 वाली ही पढ़ेंगे क्योंकि 2011 के बाद से कोई भी जनगणना इस समय नहीं हो पाई है अभी तक। 2023 आ गया है, 2021 में होनी थी लेकिन वो कोविड की वजह से उसको टाल दिया गया, ठीक है। तो 2011 की जो जनगणना, इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते भी हैं और हम लोग सोचते हैं कि पुरानी हो गई जनगणना, नहीं आएंगे। नहीं दोस्तों, क्वेश्चन तो आते हैं भाई। तो कौन-कौन से क्वेश्चन आते हैं उन सब के बारे में मैं आपसे बात करूंगी और इस वीडियो को अगर आप देख लेंगे तो आपको इसी में से क्वेश्चन अपने मिल जाएंगे। आ, ये आप जो है निश्चिंत रहिए, ठीक है। अभी इस समय जो है आपको पता ही है UP triple S C के थ्रू जो है EXAM होने वाला है, किसका वीडियो का री EXAM है ये, यानी कि 2018 में ये EXAM जो था वो कैंसिल हो गया था। अब ये इस समय 2023 जून में ये EXAM होगा, ठीक है। तो उसमें भी उत्तर प्रदेश की वैकेंसी है, तो उत्तर प्रदेश की जनगणना और उत्तर प्रदेश से संबंधित क्वेश्चन अवश्य आएंगे। इसीलिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली बात है कि राज्य का पुनर्गठन, हम बात कर रहे हैं केवल उत्तर प्रदेश की, इसको भी याद रखिएगा। अगर मैं यहाँ पर रा-, राज्य राज्य कहूँ तो आप कोई और राज्य मत सोचिएगा। इसका पुनर्गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ। आप ये सोचेंगे ये क्या मतलब हुआ, राज्य उत्तर प्रदेश तो बहुत पहले से था, पुनर्गठन इतना लेट नहीं, पुनर्गठन इसका बहुत बार हो चुका था, लेकिन 1956 का इस, इसलिए मानते हैं और उसके बाद अभी तक कोई भी ऐसा नया इसके लिए अधिनियम नहीं है। तो 1956 में भाषाई आधार पर इसका जो है पुनर्गठन हुआ था, इसको याद रखिएगा। भाषाई आधार पर पुनर्गठन बहुत सारे राज्यों का हुआ था, जिसमें 14 राज्य सम्मिलित थे। बिहार था, मध्य प्रदेश था, पंजाब था, राजस्थान था, असम था, बहुत सारे, मतलब 14 जो भी हैं थे, ये 6-7 मैं आपको बता रही हूँ। तो भाषाई आधार पर उत्तर प्रदेश का 1 नवंबर 1956 को पुनर्गठन हुआ था, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। ये जो है आपको मैंने बता दिया, इसमें 14 राज्यों का हुआ था उस समय। राज्य के नाम को लेकर बात करते हैं, राज्य का नाम कब कब क्या क्या रहा है। तो उत्तर पश्चिम प्रांत इसका नाम 1836 में रखा गया था, ठीक है। 1836 से कंटिन्यू कर चलता रहा, फिर 1877 में इसका नाम चेंज कर दिया गया और उत्तर पश्चिम क्षेत्र और अवध प्रांत इसको कर दिया गया, अवध का क्षेत्र भी इसमें जुड़ गया। फिर 1902 से इसका नाम रख दिया गया संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध, ठीक है। फिर 1937 में फिर चेंज हुआ, फिर रख दिया गया संयुक्त प्रांत, और लास्ट में जो नाम आज भी चल रहा है वो रखा गया उत्तर प्रदेश 24 जनवरी 1950 को, जब हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू होना था उससे पहले, ठीक है। इसका एक परमानेंट नाम रख दिया गया कि उत्तर प्रदेश है ये। ये क्वेश्चन आता है दोस्तों, कब संयुक्त प्रांत कब इसका नाम था, ये संयुक्त प्रांत किसका नाम था, संयुक्त प्रांत आगरा और अवध किस राज्य का नाम था, तो आपको पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश का नाम था, ठीक है। और ये जो है इसीलिए हम 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाते हैं, ठीक है।
इस चीज़ को याद रखिएगा, एक क्वेश्चन आता है UP दिवस, UP स्थापना दिवस, ठीक है। और इसके साथ साथ इसकी राजधानियाँ कौन कौन सी रही हैं, तो तीन जो है जगहों पे इसकी राजधानी रही है, आगरा में, प्रयागराज जिसे पहले इलाहाबाद कहते थे, फिर लखनऊ। तीन जगह बस रट लीजिएगा। सबसे पहले आगरा में रही 1836 में, उसके बाद अठारह सौ अट्ठावन में प्रयागराज में, फिर 1921 में आंशिक रूप से लखनऊ बना दी गई और फिर पूर्ण रूप से 1935 में लखनऊ बना दी गई, जो कि आज भी उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। ये हम बात कर रहे हैं, ये जब अंग्रेज़ों का शासन था तब, उससे पहले की बात नहीं कर रहे हैं आप कहीं फिर मुग़ल साम्राज्य और उससे पहले भी साम्राज्य जोड़ लें, नहीं, ठीक है, ये इस उस समय की बात है। अब राज्य का विभाजन भी हुआ, भाई कब हुआ विभाजन, तो 9 नवंबर 2000 को विभाजन हुआ। क्यों विभाजन हुआ? क्योंकि उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा था और यहाँ से उत्तर प्रदेश के जो थे वो तेरह ज़िले अलग कर दिए गए और उत्तराखंड बना दिया गया, जिसे उस समय उत्तरांचल नाम दिया गया था जब ये अलग हुआ था। तो ये देखिए 9 नवंबर 2000 को प्रदेश के तेरह जिलों को अलग कर दिया गया उत्तर प्रदेश से और उन्हें इकट्ठा करके उसका नाम उत्तरांचल रख दिया गया, जो कि अब उत्तराखंड के नाम से फेमस है। उत्तराखंड एक अलग राज्य है, ठीक है, पहाड़ों का राज्य जहाँ पे आप लोग घूमने जाते हैं, है ना। तो ये 9 नवंबर 2000 को अलग हुआ था, इस चीज़ को याद रखिएगा। इसके साथ साथ आप बताइएगा कि झारखंड किससे अलग हुआ है और छत्तीसगढ़ किससे अलग हुआ और कब कब अलग हुआ, ये भी बताइएगा, ठीक है। ये सब इसी से लिंकअप है, इसीलिए क्वेश्चन पूछ रही हूँ। अब आ जाते हैं हम उत्तर प्रदेश के मैप पर। अब देखिए मैप आपको दिखाती हूँ मैं। अब ये है देखिए मैप उत्तर प्रदेश का, बहुत इंपॉर्टेंट मैप है जो हम सबको देखना चाहिए। देखिए ये है उत्तराखंड जो अलग कर दिया गया उत्तर प्रदेश से। ये देखिए पहले हमारा सब ये UP में यहाँ पे आता था, ये उत्तराखंड है जिसे अलग करके बना दिया गया। यहाँ पे हरियाणा की सीमा मिल रही है, ठीक है। ये दिल्ली है, देखो आपको दिख रहा है। फिर ये यहाँ पे हरियाणा है, ये सब हरियाणा है, ये ये सब हरियाणा है और ये दिल्ली है यहाँ पे, इतना हिस्से लगा हुआ, ठीक है, इसको याद रखना। और मैं आपको दिखाती जा रही हूँ सहारनपुर हमारा सबसे उत्तरी जो क्षेत्र है बताते हैं वो है, ठीक है, ये नहीं पूर्वी क्षेत्र, सबसे हमारा पूर्व का क्षेत्र जो है वो सहारनपुर है, ठीक है, आप देख लीजिए। और फिर इसके बाद देखो ये यहाँ पर ये राजस्थान आ गया पूरा, यहाँ पे ये देखो हरियाणा के साथ साथ ये राजस्थान, फिर ये यहाँ से पूरा यहाँ पे ये देखो पूरा ये एमपी आ जाएगा। एमपी की बहुत जो सीमा है वो हमारे उत्तर प्रदेश से मिलती है। और हमारा ललितपुर जो है, एक क्वेश्चन मैंने पूछा भी था कि हमारा कौन सा ऐसा ज़िला है जो मध्य प्रदेश से तीनों ओर से मिलता है, तो ये ललितपुर है। देखो ललितपुर के तीनों ओर से एमपी है और बस झांसी से फिर ललितपुर यहाँ पर जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना। इसके साथ साथ फिर यहाँ पर ये झारखंड है, ये झारखंड देखो किससे अलग हुआ, आपको खुद समझ में आ रहा है। ये बिहार है यहाँ पर, है ना। तो ये उत्तर प्रदेश का पूरा यहाँ पे दिया हुआ है ये।
आपको ये न, देखो ये मैप मैंने छोटा करके भी यहाँ पे दिखा दिया ये। एक मिनट दोस्तों, ये देखिए, तो यहाँ से ये देखो ये पूरा उत्तराखंड, फिर ये नेपाल है, ये क्या है, नेपाल है, ठीक है, नेपाल से मिलती है, दूसरा दूसरा देश हो गया ना नेपाल। फिर नेपाल के तुरंत बाद ही देखो ये बिहार है यहाँ पर, फिर ये झारखंड है, ठीक है, बिहार से ये अलग हुआ है, ये एमपी है पूरा, ये हरियाणा आ गया, दिल्ली आ गया, है ना, ये सब यहाँ पर आ गया। और ये देखो ये सोनभद्र, ये सोनभद्र भी देखो, सोनभद्र है, सोनभद्र ये देखो यहाँ पे है, एक तरफ एमपी है, एक तरफ झारखंड है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। ये बिहार है, इसकी सोनभद्र दूसरे राज्यों से बहुत ज़्यादा राज्यों से सीमा मिलती है, सब आप बताना यहाँ पे। तो इस तरह से ये हमारा UP है और इसमें आपको पता है कितने ज़िले हैं हमारे, पचहत्तर ज़िले हैं, आप इनको काउंट कर लीजिएगा, पूरे पचहत्तर ज़िले हैं, ठीक है। और अठारह हमारे क्या है, मंडल, अठारह मंडल हैं दोस्तों, ठीक है। अब हम आते हैं जनसंख्या के ऊपर, जो मुख्य चीज़ है जिसकी हम बात करने वाले थे, जो हम सबके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है। जनसंख्या हम 2011 की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या उन्नीस अट्ठानवे बारह तीन सौ इकतालीस, ऐसे याद कर लीजिएगा। और वैसे आप अगर याद करें तो आप इकाई ढाई सैकड़े में भी याद कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसी तरह से याद की है जिससे कि जैसे ही मैं उसमें देखूं अपने ऑप्शन में तो तुरंत ही समझ में आ जाए। वैसे आप इकाई ढाई सैकड़ा, हज़ार दस हज़ार, लाख दस लाख, करोड़ दस करोड़, यानी कि उन्नीस करोड़ अट्ठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस हमारे उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। और अगर प्रतिशत देखेंगे देश की तुलना में तो सोलह दशमलव पाँच एक प्रतिशत हम लोग UP वाले जो हैं वो पूरे भारत में हैं, ठीक है। पुरुषों की कुल जनसंख्या कितनी है राज्य में? कुल जनसंख्या पुरुषों का प्रतिशत जो है बावन दशमलव दो नौ है और महिलाओं का जो है वो सैंतालीस दशमलव सात एक है। अगर आप इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये हंड्रेड बैठेगा, ठीक है। तो महिलाएं कम हैं। राज्य में कुल जनसंख्या में ग्रामीण जनसंख्या सतहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत है। वो तो पहले ही पता है कि हमारे UP में पिचहत्तर परसेंट जो जनसंख्या है वो ग्रामीण है, तो इसमें देखो आ गया ये सतहत्तर परसेंट आ गई, तो ये सतहत्तर परसेंट ग्रामीण है। इसके साथ साथ नगरीय जनसंख्या देखो बाईस दशमलव दो सात है, बहुत कम है। और जबकि लोग जो हैं नगरीय क्षेत्र की तरफ ज़्यादा आकर्षित होते हैं, जनसंख्या जो है हमारी ग्रामीण में है, तो हम लोग पूरे गांवों पर निर्भर हैं, इस चीज़ को याद रखिएगा। अत्यधिक जनसंख्या वाले ज़िले, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और आता भी है, पूरा सीक्वेंस है, सबसे ज़्यादा प्रयागराज में, उसके बाद मुरादाबाद में, उसके बाद गाजियाबाद में, सीक्वेंस याद करके रखिएगा। न्यूनतम जनसंख्या वाले ज़िलों की ये सीक्वेंस दिया है, तो सबसे कम महोबा में, उससे ज़्यादा चित्रकूट में, उससे ज़्यादा हमीरपुर में। तो महोबा सबसे कम का है और प्रयागराज सबसे ज़्यादा का है, इस चीज़ को आप रट लीजिएगा। और ठीक है, ये पूरे तीन तीन ये ज़िले भी दिए हुए हैं, इस चीज़ को याद रखिएगा। अब जनसंख्या घनत्व पूछा है, घनत्व के हिसाब से यानी कि घना, कि इतने लिमिटेड क्षेत्र में कितने लोग हैं, ये होता है घनत्व। कि हमने मान लो एक वर्ग मीटर हमने नाप लिया, इसमें हमारे UP में कितने लोग हैं ऑन एन एवरेज और दूसरे राज्य में इसी एरिए में कितने लोग हैं, तो वो घनत्व होता है।
ठीक है, घनत्व ना, घना घना जैसे होता है वही घनत्व, जो घन जैसे। तो उत्तर प्रदेश का जनसंख्या घनत्व क्या है कि एक वर्ग मीटर में आठ सौ उनतीस लोग रहते हैं। एक वर्ग मीटर जगह है तो उसमें यहाँ पे उत्तर प्रदेश में आठ सौ उनतीस लोग हैं, ठीक है। और फिर 2001 से 11 के दौरान जनसंख्या घनत्व में वृद्धि कितनी हुई, 10 साल में दशकीय हो गई है, दशकीय वृद्धि, तो एक सौ उनतीस व्यक्ति पर किलोमीटर जो हैं वो बढ़ गए। पहले क्या थे, एट टू नाइन हमने बता दिया एक वर्ग किलोमीटर में, लेकिन 10 सालों में हम देखेंगे तो उसमें प्लस एक सौ उनतीस और हो गए, यानी कि किलोमीटर की बात यहाँ पे हो रही है, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर। और इसके साथ साथ अत्यधिक जनसंख्या घनत्व वाले ज़िले ये घटते क्रम में, तो सबसे ज़्यादा गाजियाबाद में जनसंख्या घनत्व गाजियाबाद में, लेकिन वैसे जनसंख्या आप बताएंगे तो वो प्रयागराज में है, तो गाजियाबाद तीसरे नंबर पे है, याद रखिएगा। और लेकिन घनत्व देखेंगे कि एरिया कितना है, उसमें कितने लोग रह रहे हैं, फिर वाराणसी है, फिर लखनऊ है, ठीक है। न्यूनतम जनसंख्या वाले इसमें बढ़ते क्रम में, इसमें घटते क्रम में, इसको याद रखना, ये बढ़ते क्रम घटते क्रम में है, सबसे ज़्यादा उससे कम उससे कम, इसमें क्या है सबसे कम उससे ज़्यादा उससे ज़्यादा ऐसे है। तो ललितपुर में सबसे कम लोग रहते हैं, एक एक इतने एक वर्ग किलोमीटर में, और सोनभद्र में उससे ज़्यादा थोड़े से, और हमीरपुर में उससे थोड़े ज़्यादा, ठीक है। फिर लिंगानुपात यहाँ पे इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं, इंपॉर्टेंट भी है ये, ठीक है, और ज़िलों का और राज्यों का भी पूछा जाता है। तो लिंगानुपात में देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश का औसत लिंगानुपात 2011 की जनगणना के अनुसार ही हम बताएंगे तो 912 है, नौ सौ बारह है, और भारत में नौ सौ तैंतालीस। अब लिंगानुपात आपको बताऊं, लिंगानुपात में क्या होता है कि एक हज़ार पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं, फीमेल कितनी है, ये होता है, ठीक है। तो यानी कि हमारे यहाँ UP में क्या है कि एक हज़ार पुरुषों पर महिलाएं कितनी हैं, नौ सौ बारह। एक हज़ार अगर पुरुष हैं तो उसी क्षेत्र में नौ सौ बारह महिलाएं होंगी, एक हज़ार होंगी नहीं। जबकि पूरी India की बात करें तो एक हज़ार के क्षेत्र पे नौ सौ तैंतालीस महिलाएं हैं, ठीक है। और कहीं कहीं पे क्या होता है, महिलाएं ज़्यादा होती हैं, पुरुष कम होते हैं, ये भी अभी आपको बता रही हूँ। यहाँ भी ऐसे ज़िले हैं बहुत से, ठीक है। ये ओवरऑल UP की बता रहा है, लेकिन UP के ज़िले भी ऐसे हैं जहाँ महिलाएं ज़्यादा हैं। 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश के लिंगानुपात में क्या वृद्धि हुई, यानी कि 2001 से 11 के बीच, यानी कि दशकीय जो वृद्धि पूछ रहा है लिंगानुपात में, वो 14 अंक की हुई, ठीक है। कितने अंकों की हुई, 14 अंक की हुई। अब देखो सबसे अधिक लिंगानुपात वाले जिले आ गया UP के, घटते क्रम में बताएंगे, और न्यूनतम जो होता है वो हमेशा बढ़ते क्रम में। तो जो सबसे अधिक लिंगानुपात वाले जिले जो हैं वो जौनपुर में सबसे अधिक लिंगानुपात है, यानी कि एक हज़ार पुरुष पर एक हज़ार चौबीस महिलाएं हैं, चौबीस महिलाएं ज़्यादा हैं, ठीक है। जौनपुर के बाद आजमगढ़ में एक हज़ार उन्नीस का है, देवरिया में एक हज़ार सत्रह का है, ठीक है। तो जौनपुर आजमगढ़ और देवरिया, ऐसे याद कर लेना, जे ए डी, ऐसे याद कर लेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। जौनपुर, आजमगढ़, देवरिया, ये शॉर्ट ट्रिक होती है दोस्तों जिससे हमें अच्छे से याद हो जाए। इसका न्यूनतम वाला बढ़ते क्रम में गौतम बुद्ध नगर, ठीक है, नोएडा भी कहते हैं जिसे, आठ सौ इक्यावन ही है, पुरुष ही पुरुष दिख रहे हैं। हमीरपुर और बागपत में आठ सौ इकसठ हैं और दिव दिशनगर, बांदा और मूर यहाँ पर हैं आठ सौ तिरसठ, ठीक है। तो ये सबसे कम जो महिलाएँ हैं, मतलब अनुपात, लिंगानुपात, वो गौतम बुद्ध नगर नोएडा जिसे कहते हैं उसमें है, ठीक है। अब ये दशकीय वृद्धि वाला क्वेश्चन आ जाते हैं, ये भी जो इम्पोर्टेंट है वही मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे तो 2001 से 11 के बीच ही देखेंगे ना, दशकीय माने 10 साल बाद, दशकीय का मतलब क्या होगा, 10 साल बाद, ठीक है, 10 साल के अंतर्गत, यानी कि 2001 से देखेंगे आप और 2011 तक, तो कितने हो गए, 10 साल हो गए इनके बीच में, तो वही 10 साल के अंदर में, तो 10 साल के अंदर में, इसीलिए दशकीय जो औसत वृद्धि दर है वो बीस दशमलव दो तीन है। औसत वार्षिक वृद्धि पूछ रहा है, पूरी बार ये दशकीय वृद्धि है, ये वार्षिक वृद्धि तो एक दशमलव आठ पाँच है। और इस दौरान ये जो वृद्धि है इसमें गिरावट देख रहा है आप, दशकीय वृद्धि में जो है गिरावट कितनी हुई, पाँच दशमलव क्या नाम है छः दो प्रतिशत। पुरुष और महिलाओं की वृद्धि दर का अनुपात उन्नीस दशमलव तीन एक और इक्कीस दशमलव दो तीन, पुरुषों का उन्नीस दशमलव तीन एक और महिलाओं की वृद्धि दर इक्कीस दशमलव दो तीन, ठीक है। इसके बाद दशकीय वृद्धि दर वाले जिनमें दशकीय वृद्धि हुई है, अधिकांश लोगों की जनसंख्या बढ़ी है दस साल में, तो गौतम बुद्ध नगर में बढ़ी है, फिर उसके बाद गाजियाबाद ना है, फिर उसके बाद है श्रावस्ती, यानी कि पहले गौतम बुद्ध नगर, अब गौतम बुद्ध नगर में दस सालों में लोगों की जनसंख्या ज़्यादा बढ़ी है। और जो न्यूनतम, वो तो अधिकतम था, ये न्यूनतम है, तो कृष्णनगर, हमीरपुर और बागपत, ठीक है, ये है। तो इस तरह से ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद दोस्तों मैं अगली वीडियो में देखो ये राजकीय चिन्ह लेकर आऊँगी, आपको दिखा रही हूँ, पूरे पूरे अच्छे से बताऊँगी इसमें। लेकिन अभी केवल हम चाह रहे हैं कि आप जो हैं पहले ये जो जितना भी जनसंख्या से संबंधित क्वेश्चन है ये आप याद कर लीजिए, इनको भूलिएगा नहीं। ये क्वेश्चन अवश्य आते हैं पूरा UP के, आप ये याद कर लीजिए कि कौन सा जो राज्य राज्य से किस राज्य से ये जो है अपना जो है बॉर्डर मैच करते हैं, कौन कौन से दूसरे राज्य इनसे मिले हुए हैं, कितना क्षेत्र घेरे हुए हैं। जैसे ये बलिया हमारा देखो सबसे आखिर है, बिहार से मिला हुआ है बिल्कुल, बलिया और बिहार पास पास हैं। ललितपुर में ललितपुर किस राज्य की सीमा को साझा करता है, इस तरह से आप इसे एक बार देख लेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा, है ना। ये पूरा दिया है देखो, ये जो इन्होंने दिया है, ये देखो ये पिंक वाला जो है ये बुंदेलखंड रीजन है, बुंदेलखंड यहाँ पे झांसी इसीलिए है ना, बुंदेलों के और बोलों के मुँह, पीला वाला पार्ट अवध का क्षेत्र है, इसीलिए अवध भी इसका नाम था, ये अवध क्षेत्र है, ठीक है। ये अवध का पूरा क्षेत्र है, लखनऊ अवध में आता है। और जो हल्का हरा है वो पूर्वांचल का है, पूर्वांचल में आता है। पूरबिया पूरबिया नहीं बोलते हैं जैसे, पूरब के क्षेत्र को लोग लोकल भाषा में, और पश्चिमी क्षेत्र ये है पूरा पश्चिमी क्षेत्र, इसीलिए इसके बहुत सारे जो ज़िले हैं वो एनसीआर में आते हैं ना, है ना। तो इसलिए नेशनल कैपिटल रीजन में आते हैं। ये दिल्ली जो हमारी इसके आसपास की जितने भी ये हमारे ज़िले हैं वो आते हैं। मेरठ है, गाज़ियाबाद है, बुलंदशहर है, गौतम बुद्ध नगर है, है ना। तो ये सब मैंने आपको बताया था, तो ये सब आते हैं। मुजफ्फरनगर है, बागपत है, है ना। तो ये एनसीआर में आते हैं। अलीगढ़ नहीं आता एनसीआर में, इसको याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आ चुका है कि कौन सा एनसीआर में नहीं आता। तो आज आपको ज़रूर वीडियो अच्छी लगी होगी और मैंने सोचा लिमिटेड बातें ही आपको बताई जाएँ बस उत्तर प्रदेश से रिलेटेड। अब मैं अगली वीडियो में जो हम उत्तर प्रदेश के राजकीय जो उनके प्रतीक हैं, है ना, राजकीय प्रतीक हैं हर क्षेत्र में, वो वीडियो लेके आऊँगी। छोटी सी वीडियो होगी, आप देख सकते हैं। और वीडियो अगर आपको ये अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा।